इस वीडियो में हम जानेंगे इंडियन कोस्ट गार्ड की ओर से कई प्रकार की वैकेंसी एक्टिवेट किया गया था, जिसमें टोटल 320 वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट की गई थी। इसकी जो admit card है वो निर्धारित हो चुकी है, कब एग्जाम होगा और कैसे admit card चेक करना है इसके बारे में आपको हम बताने वाले हैं। navik gd और यांत्रिक की पोस्ट एक्टिवेट किया गया था। सो जो भी कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई किए हैं वो इसमें अपने admit card को चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस Official Website पर विजिट करना है, इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। यहाँ पे आने के बाद आपको अपने डिटेल्स को मेंशन करनी है, इसके बाद आपको लॉगिन करना है। इसका पेज हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, चाहे तो आप गूगल में आप इस साइट को सर्च कर सकते हैं Indian coast office admit card लिखकर। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी को लिखनी है, इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लिखना है। अब बहुत से लोग अपना फॉर्म फिल किए होंगे, लगभग दो से चार महीना हो गया है, तो आपने अगर अप्लाई किया तो पासवर्ड कोई लोग भूल जाते हैं, तो पासवर्ड यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ईमेल आईडी और यहाँ पे आपको ओटीपी का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सो ये सारा जो प्रोसेस है हमने पिछले वीडियो में बताया है, इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। जिनको अपना पासवर्ड दोबारा से प्राप्त करना है वो उस वीडियो को देख सकते हैं, आसानी से ये प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लॉगिन करने का जो प्रोसेस है वो दिखाएंगे। अपने डिटेल्स को यहाँ पे आपको लिख लेनी है और यहाँ पे कैप्चा मिलता है, आपको इस बॉक्स में लिखना है। लॉगिन के बटन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से ये आपका डिटेल्स यहाँ पे शो हो जाएगा। ऊपर आपको exam date and city notification मिलेगा, आपने किस पोस्ट के लिए आवेदन किया है वो दिखाया जाएगा। यहाँ पे आपके रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, एग्जामिनेशन के जो डेट मिलेगा 23 नवंबर 2024 मिलेगा। आपका ये एग्जाम जो 23 नवंबर है, इस डेट से चार दिन पहले आपका कंप्लीट admit card जारी होगा। इसके बीच में आप जितना भी बार ट्राई करेंगे सिर्फ आपका यही डिटेल्स यहाँ पे शो कराया जाएगा। कौन से स्टेट में एग्जाम होगा वो यहाँ पे दिखाया जाएगा और वाराणसी एग्जामिनेशन सिटी है। नीचे आपको कुछ नोट डिटेल्स मेंशन की गई हैं। Provisional e admit card will be available for 20 नवंबर 2024, यानी कि आपकी जो कंप्लीट admit card जारी होगा वो 20 नवंबर 2024 को जारी होगा। तो इसी प्रकार से सभी का अलग अलग डेट बताया जाएगा, एग्जाम डेट, और उसके हिसाब से यहाँ पे जो admit card जारी होगा प्रोविजनली वो यहाँ पे डेट आपको दिखाया जाएगा। जो भी डेट यहाँ पे दिखाया जाता है उसी डेट को आपका admit card कंप्लीट जारी होगा। आप नीचे करेंगे तो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा एग्जाम में जाने के लिए क्या-क्या आपको डिटेल्स लेकर जानी है। जैसे एग्जाम में जाने से पहले आपको अपना admit card लेकर जाना है, ये प्रिंट आउट होनी चाहिए, कलर या आप ब्लैक एंड वाइट भी लेकर जा सकते हैं। इसके साथ आपको वैलिड कोई भी आईडी लेकर जाना है, चाहे तो आप आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, कोई भी आईडी आप ओरिजिनल लेकर जाएंगे। इसके बाद आपको दो पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लेकर जाना है। ये जो डिटेल्स है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मेंशन की गई हैं, सो आप इसे पढ़कर जरूर एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। कुछ यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दी गई हैं डिटेल्स में कि जैसे आपका मूल जाति प्रमाण पत्र या आपका ट्रेन बस टिकट, ये सब अगर आप इसके पात्र रहेंगे तो वो आपको वहाँ पे लेकर जाके दिखाना पड़ेगा।
बाकी आपको कुछ और यहाँ पे नीचे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स मिल जाएगा, आप इसे रीड आउट कर सकते हैं। यहाँ इस लिंक के माध्यम से आप अपने admit card की जो पीडीएफ जानकारी है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट डिटेल्स हमने इसके बारे में बताया। अभी फिलहाल इसका एग्जाम सिटी एक्टिवेट किया गया है। जैसे admit card जारी होता है, कंप्लीट admit card download होना स्टार्ट होता है, हम आपको बताते हैं कि आप अपने admit card को किस प्रकार से downalod करके वो डिटेल्स के साथ आप एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। सो I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। कोई सवाल होता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।